बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में Crudeoil में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। आज के मंडे के ट्रेडिंग सेशन में ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिल रहा है। लगभग लगभग छः परसेंट की ज़बरदस्त बाइंग आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। सबसे पहले यहाँ पे डॉलर इंडेक्स की बात करेंगे, उसके बाद mcx Crudeoil मेगा के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, कोई भी चार्जेस नहीं है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आ, बात करेंगे लास्ट वाले वीडियो में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि आपको यहाँ पे नया लो लगता है तो आपके लिए यहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनता है, क्योंकि इसका ओवरऑल ट्रेंड डाउन ट्रेंड है और अभी तक लगभग लगभग छः महीने से ज़्यादा समय हुआ है। जब भी इसने एक नया लो बनाया है तो अपने हाई की तरफ जाते हुए ज़रूर देखने को मिला है। बात करेंगे सपोर्ट रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पे अभी इस लेवल पे बाई की पोजीशन बना सकते हैं क्या? तो यहाँ पे ध्यान में रखिए 82 डॉलर का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करता है तो आने वाले दिनों में जो अपसेट के टारगेट रहेंगे वो कम से कम 90 डॉलर तक आपको देखने को मिलेगा। स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे एक बार टच किया फिर गिरावट, यहाँ पे एक टच किया फिर गिरावट, यहाँ पे एक बार टच किया फिर गिरावट, यहाँ पे एक बार टच किया फिर गिरावट, यहाँ पे एक बार टच किया फिर गिरावट, one two three four five, five times ऐसे हुआ है जहाँ पे डेली कैंडल के बेस के ऊपर जब भी इस रेजिस्टेंस को टच किया तो इसको ब्रेकआउट नहीं किया, लेकिन अब यह सिक्स टाइम है 82 का लेवल ब्रेकआउट करता है। जिस तरीके से यहाँ पे गैप अप ओपनिंग हुआ है, थोड़ी सी गिरावट आके अगेन ये ब्रेकआउट करने की जरूर कोशिश करेगा। और आने वाले दिनों में आपको यहाँ पे डॉलर में ट्रेड करना चाहते हो तो कम से कम यहाँ पे 90 डॉलर तक के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। जिस तरीके से यहाँ पे बाइंग देखने को मिल रही है, किसी के पास ऑलरेडी यहाँ पे पोजीशन होल्ड है बाई साइड में तो कम से कम 79 का आप लगा दीजिए स्टॉप लॉस, और अप साइड के जो टारगेट रहेंगे वो मिनिमम टारगेट यहाँ पे 90 डॉलर तक पोजीशन होल्ड कर सकते हो। क्या हम इस लेवल पे फ्रेश की बाई की पोजीशन बना सकते हैं क्या? आप यहाँ पे 82 डॉलर के ऊपर बाई की पोजीशन बनाइए, 79 डॉलर का स्टॉप लॉस लगा दीजिए, 3 डॉलर का रहेगा स्टॉप लॉस, और टारगेट यहाँ पे आने वाले दिनों में 90 डॉलर तक के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या? तो ध्यान में रखिए, मार्केट के अंदर आपको रिस्क लेना जरूरी है। जब तक रिस्क नहीं लोगे तब तक आपका पैसा भी नहीं बनेगा, लेकिन रिस्क वही लेना है, जेन्युइन तरीके से रिस्क लेना है, प्रॉपर स्टॉप लॉस मेंटेन करते हुए आपको यहाँ पे सेल की पोजीशन बनाना है। तो सेल की पोजीशन यहाँ बनाना चाहते हो तो 79 डॉलर के नीचे मार्केट सस्टेन होना जरूरी है। कम से कम वन आवर्स मतलब 60 मिनट के कम से कम 79 डॉलर के नीचे सस्टेन करता है तो आप यहाँ पे बिल्कुल सेल की पोजीशन बना सकते हो। अप साइड का जो स्टॉप लॉस रहेगा 82 का, और जो टारगेट डाउन साइड पे रहेंगे बहत्तर सेवेंटी टू डॉलर तक पोजीशन होल्ड कर सकते हो।
जिस तरीके से यहाँ पे सेल की पोजीशन आपको बनाना चाहिए, इसलिए क्योंकि इसका ओवरऑल ट्रेंड डाउन ट्रेंड है। जब तक 79 के नीचे मार्केट सस्टेन नहीं करता तब तक आपको सेल की पोजीशन नहीं बनाना चाहिए। आने वाले दिनों में ऑलरेडी आप सेल पे बैठे होंगे और आपके पास अच्छा खासा लॉस हो रहा है तो बिल्कुल आप 90 डॉलर का जो यहाँ पे एक लेवल्स निकल के आ रहा है वहाँ पे एक सेल की पोजीशन आप ऐड कर सकते हो। तब तक आप यहाँ पे वेट एंड वॉच कर लीजिए, ज़बरदस्ती सेल की पोजीशन यहाँ पे बनाने की ज़रूरत नहीं है। बात करेंगे mcx मार्केट में, ज़बरदस्त बाइंग mcx मार्केट में भी आपको देखने को मिल रही है। लास्ट वाले वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि 6000 के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो आने वाले दिनों में आपको 6600 तक पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। जिस तरीके से इसने एक नया लो बनाया, नया लो बनाने के बाद जिस तरीके से इसकी रिकवरी देखने को मिल रही थी, लग रहा था कि कम से कम ये 6600 तक जाते हुए जरूर मिलेगा। क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या? तो बिल्कुल यहाँ पे बताना चाहूँगा, कम से कम छोटे टाइम फ्रेम पे लेके आऊँगा मैं। एक रिस्की कोई सेल करना चाहता है तो वेट कर लीजिए, मार्केट को यहाँ पे सस्टेन होने दीजिए। इसके नीचे मार्केट सस्टेन होता है 6500 के नीचे तो आप एक सेल की पोजीशन बना सकते हो। और अपसाइड का जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 6680 से लेके 6700, मतलब 200 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। सिंगल लॉट में ट्रेड कर रहे हो तो बीस हज़ार रुपये का लॉस हो सकता है और डाउन साइड के टारगेट आपको 6300 तक देखने को मिल सकते हैं। क्या हम इस लेवल पे फ्रेश बाय की पोजीशन बना सकते हैं क्या? 6700 का लेवल्स ध्यान में रखिए, 6700 का लेवल्स ब्रेकआउट करता है तो आने वाले दिनों में ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिलेगा। और कम से कम जो अपसाइड के टारगेट रहेंगे डेली कैंडल के बेस के ऊपर, क्योंकि ये होल्डिंग बेस एनालिसिस है, कोई भी इंट्राडे का रिकमेंडेशन नहीं है, कम से कम आपको 7200 तक टारगेट आपको अपसाइड देखने को मिलेंगे। लेकिन जब तक 6700 का लेवल ब्रेकआउट नहीं करता तब तक आप अभी फ्रेश बाय मत करिए। और ऑलरेडी आप बाय की पोजीशन है तो 6500 का क्या लगा दीजिए, आप स्टॉप लॉस लगा दीजिए। 6500 के नीचे आपका ये पोजीशन जाता है तो आपको जो बाय साइड की पोजीशन है वो स्क्वायर अप कर देनी है और एग्जिट कर लेना है और उसके नीचे आपको सेल की पोजीशन प्लेस कर देना है। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में mcx मार्केट के ऊपर। अभी बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट बात, किसी ने बॉटम से सेल करके बैठे होंगे और अच्छा खासा लॉस हो रहा है, वो यहाँ पे 7200 का एक, एक कॉल ऑप्शन बाय कर सकते हो। मैं ऑलरेडी काफ़ी वीडियो में बता चुका हूँ कि कभी भी आप हेवी क्वांटिटी के साथ ट्रेड लेते हो फ्यूचर मार्केट में तो ऑप्शन में एक दूर का एक कॉल या पुट ऑप्शन बाय करके हमेशा रखना है और वो इन द मनी हो गया तो कम से कम आपको डबल से लेके ट्रिपल बेनिफिट भी देने वाला है। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में यहाँ पे mcx मार्केट के ऊपर। साथ में साथ मैंने यहाँ पे डॉलर्स का भी एनालिसिस करके बताया।
आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन कर लीजिए। और आपको हॉलीडे के दिन भी ट्रेडिंग करना है तो डॉलर में ट्रेड बिल्कुल आप कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। विद इन फाइव मिनट्स के अंदर आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा। और डॉलर में ट्रेड करने के लिए डॉलर में ट्रेड करने के लिए आपका कोई भी क्वेरी है तो nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप कर लीजिए। आपको पूरा का पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन बताया जाएगा किस तरीके से आपको डॉलर में ट्रेड करना है। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।